हेलो एवरीबॉडी, आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं सब दिनेश और आप देख रहे हैं मेरा चैनल डीजी स्पेशल। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं एटॉमी डिश वॉश लिक्विड के बारे में। dishwashing liquid जो है अपना एटमी का, वो एटमी का dishwashing liquid किस में काम आता है, कैसे काम करता है, और मैं उसके बारे में आपसे बात करने वाला हूं। तो एक ऐसा प्रोडक्ट जो बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही लाजवाब प्रोडक्ट है। जैसे घर के अंदर, घर के अंदर आ, हम लोग आम तौर से देखते हैं माय डिफेंस की सबसे पहले हम लोग सब्जी जो लेके आते हैं उसको साफ़ करने के लिए क्या हमने घर में लाया है, फ्रूट जो लेके आए हैं घर में फ्रूट्स, उसको साफ़ करने के लिए हम लोग ने क्या लिया है, बर्तन साफ़ करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, किस लिक्विड का इस्तेमाल करते हैं बर्तन साफ़ करने के लिए। और घर के अंदर ये तीनों चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं, चाहे सब्जी हो गया, फ्रूट्स हो गया या फिर बर्तन हो गए, इन तीनों चीज़ों को साफ़ करने के लिए सिर्फ एक ही प्रोडक्ट को इस्तेमाल करना है। और ये प्रोडक्ट बिल्कुल भी आपको एक परसेंट के लिए भी केमिकल अल्कोहल इसमें नहीं मिलेगा। दूसरा, ये जो प्रोडक्ट है माय डिफेंस, मैं आपको बताना चाहता हूँ, hundred percent natural, hundred percent safe product है। और जब अपना किचन के अंदर जो साफ सफाई करते हैं हम लोग, वो किचन में सबसे ज़्यादा बैक्टीरिया, हाँ, जो फंगस वायरस पाए जाते हैं वो सबसे ज़्यादा किचन से स्टार्ट होते हैं और बाथरूम से ज़्यादा किचन से स्टार्ट होते हैं, बिकॉज ऑफ वहाँ पे खाना बनता है, हर चीज़ होती है, हमको आइडिया नहीं होता कितना बैक्टीरिया यहाँ पे बैठा है। तो इस प्रोडक्ट को यूज करके किचन को भी साफ़ किया जा सकता है, फ्लोर को साफ़ किया जा सकता है। फ्लोर हम लोग आम मार्केट में बैठते हैं, कहीं पे बैठ गए हाथ लग गया, कहीं पे कुछ लग गया, वहाँ पे एक बूंद डाल दीजिए और पूरे फ्लोर पे जब आप लगाते हैं, साफ़ करते हैं, तो उसको साफ़ किया जा सकता है। और ये प्रोडक्ट हंड्रेड परसेंट नेचुरल, जब महिलाएं जब किचन के अंदर काम करती है और फ्रूट या बर्तन या साफ करती हैं तो उनके हाथों की भी सेफ्टी रहती है, उनके हाथ भी साफ एकदम क्लीन रहते हैं। और ज़्यादातर बीमारियां महिलाओं के इसके वजह से ही बन, इसकी वजह से ही होती हैं कि वो इतना काम करती हैं कि वहाँ के कितने बैक्टीरिया उसके हाथों पे लगते हैं, बैक्टीरिया की वजह से बीमारियां फैल जाती है। तो इससे साफ बचा जा सकता है, इससे अच्छा बचा जा सकता है, बीमारियाँ नहीं लगेगी। और दूसरा, ये प्रोडक्ट जो है तीन क्लास के प्रोडक्ट इसके आ, अंदर आते हैं। हम लोग आम मार्केट में जो यूज करते हैं प्रोडक्ट वो थर्ड क्लास के होते हैं, तीसरे तीसरे नंबर क्लास के। होटल्स वगैरह, जैसे आज यहाँ मैं बैठा हूँ वहाँ पे अगर प्रोडक्ट यूज किया जाएगा तो सेकंड क्लास का प्रोडक्ट यूज किया जाएगा, है ना। और एटमी मतलब कि इसके पास बहुत सारे सर्टिफिकेट इसके ऊपर मिले हुए हैं और ये एटमी का ए क्लास प्रोडक्ट है, नंबर वन प्रोडक्ट है। तो आप इस प्रोडक्ट को एक बार जाके विजिट कीजिए वेबसाइट पे, और एक बार, और जब आपके पास में बहुत सारे बर्तन होते हैं, पाँच सात लोगों का अगर परिवार है और उसके बर्तन है आपके पास में, तो एक बूंद डालिए सिर्फ, और एक बूंद से पूरे घर के जितने बर्तन हैं आप वो साफ कर सकते हैं एक टाइम के। तो आप सोच सकते हैं कि एक बूंद पूरा प्रोडक्ट एक लीटर का एक साल भर चलने वाला है। इसकी कॉस्ट आपको मतलब कि महीने का एक एवरेज सौ रुपये भी नहीं आने वाला माय डिफरेंस, है ना। इतना बढ़िया, इतना जबरदस्त, इतना हर्बल हंड्रेड परसेंट नेचुरल प्रोडक्ट है, antibacterial है, मतलब बैक्टीरिया तो नज़दीक भी नहीं भटकेगा इसके। तो इस तरह का बहुत ही अमेजिंग प्रोडक्ट है, ज़बरदस्त प्रोडक्ट है।
जब आप इस प्रोडक्ट को लेकर एक बार यूज कर लोगे ना, तो आपके घर पे Atomy Dishwashing Liquid के अलावा घर पे कोई लिक्विड आने वाला नहीं है, जिससे हजारों बीमारियों से बचा जा सकता है और बहुत ही अच्छी हेल्थ अपनी रह सकती है। क्योंकि बैक्टीरिया लगेगा तो हेल्थ खराब हो जाएगी और बैक्टीरिया नहीं लगेगा तो हेल्थ अच्छी रहेगी। तो इस प्रोडक्ट को लेके भी बहुत अच्छा इस्तेमाल किया जा सकता है और ये प्रोडक्ट बहुत ही शानदार है। जल्दी से जल्दी ऑर्डर कर सकते हैं आप प्रोडक्ट को। और my dear friends, इस वीडियो के अंदर ये जानकारी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी है ना, तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो देखने के लिए आप सभी का प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much and good bye.